हिंदी की प्रख्यात आलूचक और स्ताहित्यकार नामवर्ष सिंग अब हमारे बीच नहीं रहे देर रात दिल्ली के इम्स में उन्होंने अंतिम सांस ली 92 वर्ष के नामवर्ष सिंग को ब्रेन हैम्रिज हुआ था जिसका इलाज काफी वक्त से जल रहा था मगर कल देर रात पचानक उनकी तब्यत ज्यादा बिगड़ गई और उन्होंने दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए अल्विदा कह दिया आधी रात को दिल्ली के इम्स से ऐसी खबर निकली जिसने हिंदी साहित्य जगत में स्तनाटा पसर दिया खबर आए कि हिंदी आलोचना के शिकर पुर पुरकाओं में हुआ था उन्होंने हिंदी साहित्य में में और पीच्टी करने के बाद काशी हिंदु विश्विद्याले में पढ़ाई की थी इसके बाद वे दिल्ली आ गए थे या उन्होंने जवाहरलाल नहरू विश्विद्याले में भारतिय भाशा केंद्री की स्था पारिक्रम में लेखक विशुनात्र पाठी ने उन्हें अगे के बाद हिंदी का सबसे बड़ा स्टेट्समेन कहा था। सहते अकादमी पुरसकार से नवाज आ गया। इसके लावा दिल्ली की ओर से सहते भूशन सम्मान, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान की ओर से शब्द साधक शिखर सम्मान और महवीर प्रसाद दुवेदी सम्मान से भी वो नवाजे जा चुके हैं।